तो अगर तुम लोगों को हैवी गेम्स खेलना बहुत पसंद है और तुम लोग चाहते हो कि बजट के अंदर तुम लोग का pc build हो, वो भी R T X graphic card के साथ, तो यहाँ पे मैं तुम लोग को फोर्टीन थाउजेंड के अंदर बजट pc build बताऊंगा, जिसमें तुम अपना आर टी एक्स का ग्राफिक कार्ड यहाँ पे यूज़ कर पाओगे और सारे गेम्स तुम्हारे नेक्स्ट लेवल चलेंगे और बजट के अंदर भी तुम लोग को ये pc build देखने को मिलेगा। तो अगर जिन जिन को अपना pc build करना है अपना R T X graphic card के साथ, तो यार वीडियो बिल्कुल लास्ट तक देखते रहना, तुम लोग के बजट के अंदर ही पूरे कंपोनेंट देखने को मिलने वाले हैं। तो वीडियो लास्ट तक देखते रहो। तो जैसे कि देख पा रहे हो मैं आ चुका अपने पीसी स्क्रीन के अंदर। यहाँ पे तुम लोग को सारे कंपोनेंट देखने को मिलने वाले हैं जो तुम लोग के फोर्टी थाउजेंड के अंदर pc build होगा। तो यहाँ पे अपन लोग जो प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं वो ए एम डी राइजन का यहाँ पे यूज़ करना है। अब यहाँ पे तुम लोग को दो बेनिफिट देखने को मिलते हैं। एक तो तुम लोग जो अपना ग्राफिक कार्ड अलग से लगा रहे हो बजट के अंदर आर टी एक्स का तुम लोग ग्राफिक कार्ड देखने को मिल रहा है, और प्रोसेसर में भी तुम लोग को एक है ना इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड देखने को मिल रहा है, जो कि रेडियन वेगा ग्राफिक कार्ड देखने को मिल रहा है तुम लोग को। जैसे देख पा रहे हो ना, यहाँ पे Radeon Vega eight graphic card देखने को मिल रहा है। तो तुम लोग को जो है ना ग्राफिक्स में तो कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। अगर तुम लोग चाहो तो इसके साथ भी जा सकते हो, पर हाँ ये जो ग्राफिक कार्ड है ना तो हाई एंड गेम नहीं कर पा पाएगा, तो तुम लोग को अलग से डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड तो यहाँ पे कंपलसरी है। तो अगर बात करें प्रोसेसर की, तो ओवरऑल प्रोसेसर तो नेक्स्ट लेवल तुम लोग को देखने को मिलेगा ये प्रोसेसर। अब बात करते हैं अपने दूसरे कंपोनेंट की, तो वो तुम लोग का लेकर के आते हैं यहाँ पे मदरबोर्ड। अब जो मदरबोर्ड तुम लोग को देखने को मिल रहा है ना, वो तुम लोग को देखने को मिल रहा है गीगाबाइट का बी फोर फिफ्टी और उसका तुम लोग को elite eight X motherboard D D R four को ये रैम को सपोर्ट करता है। तो, तो ओवरऑल तुम देख पा रहे हो ना, नेक्स्ट लेवल तुम लोग को देखने को मिलने वाला है ये पूरा मदरबोर्ड। अच्छा खासा लुक भी देखने को मिल रहा है। और अगर ओवरऑल बात करूँ पोर्ट्स की, तो तुम लोग को पोर्ट्स भी अच्छे खासे इसमें देखने को मिल रहा है, तो तुम लोग को पोर्ट्स में भी कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। तीसरी कंपोनेंट की बात करते हैं तो वो तुम लोग का लेकर के आता है ग्राफिक कार्ड, जो कि तुम लोग अपने इस pc build को वो डेडिकेटेडली यहाँ पे अपना बिल्ड कर रहे हो, तो वो तुम लोग का देखने को मिलने वाला है जी फोर्स का आर टी एक्स का थर्टी फिफ्टी ग्राफिक कार्ड देखने को मिलने वाला है। थर्टी फिफ्टी ग्राफिक कार्ड बहुत अच्छा ग्राफिक कार्ड है, तुम लोग अच्छे खासे गेम्स यहाँ पे खेल लोगे, कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। और आर टी एक्स का ग्राफिक कार्ड है तो नेक्स्ट लेवल तुम लोग की गेमिंग होने वाली है। ओवरऑल बात करूँ तो ये तुम लोग का ग्राफिक कार्ड होने वाला है, और ये तुम लोग को है सिक्स जी बी का देखने को मिलेगा, दो फैन देखने को मिलेगा, G D D R six के साथ नाइन्टी सिक्स बिट देखने को मिलेगा। ओवर लुक्स की बात करूँ तो अच्छा खासा है। हाँ, इसमें तुम लोग को कोई आठ जी बी देखने को नहीं मिली इस ग्राफिक कार्ड में, तो बिना आठ जी बी के भी बहुत बेस्ट लग रहा है देखने में ये। अब बात करते हैं अपने फोर्थ कंपोनेंट की, तो वो देखने को मिलता है तुम लोग की रैम। अब जो रैम यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ वो एक्स पी जी की अब तो को एडेटा की देखने को मिलने वाली है रैम। यहाँ पे तुम लोग को सोलह जी बी की देखने को मिलने वाली है रैम, जो कि देख पा रहे होगे ना डी डी आर फोर में तुम लोग को सोलह जी बी की एक स्टिक देखने को मिल जाएगी, तो तुम लोग लगा सकते हो। और अच्छी खासी तुम लोग को ये तुम लोग रैम देखने को मिलेगी, डी डी आर फोर को ये रैम है, क्योंकि तुम लोग का जो मदरबोर्ड है वो भी डी डी आर फोर को सपोर्ट कर रहा है, डी डी आर फाइव को नहीं। तो ये रैम तुम लोग के जो है ना पीसी में कंफर्टेबल रहेगी, कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं और कंपोनेंट की, तो वो तुम लोग को निकल के आती है यहाँ पे स्टोरेज। अब यहाँ पे जो स्टोरेज यूज़ कर रहा है वो एंटेक ई स्पोर्ट की सिक्स नाइन्टी की यहाँ पे अपन यूज़ कर रहे हैं, to fifty six G B की इंटरनल Storage solid state drive use करें एस एस डी यहाँ पे। और ओवरऑल बात करूँ तो एस एस डी अच्छी खासी तुम लोगों को देखने को मिलने वाली है। और स्टोरेज में अगर तुम लोग को ये कम लगती है तो तुम इन फ्यूचर इसको अपग्रेड भी कर सकते हो। फिर तुम लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि तुम लोग को कितनी अपनी स्टोरेज अपने पीसी के अंदर चाहिए और किस हिसाब से तुम लोग का यूसेज है, तो तुम अपने हिसाब से इसको अपग्रेड कर सकते हो। तो अब बात करते हैं अपने पावर सप्लाई की। तो पावर सप्लाई तुम लोग का एनटेक का ई स्पोर्ट देखने को मिलने वाला power supply V S five hundred L का नॉन मॉड्यूल हाई एफिशिएंसी जो तुम लोग को देखने को मिलता है। और ये अच्छा खासा पावर सप्लाई भी होता है और तुम लोग के बजट के अंदर भी देखने को मिल जाता है। और अच्छी खासी तुम लोगों की जो है ना पावर सप्लाई भी कर देते हैं पीसी में, तो कोई दिक्कत भी देखने को नहीं मिलती है। अब और जो लास्ट कंपोनेंट निकल के आता है इस पीसी का वो आता है तुम लोग का कैबिनेट। अब जो कैबिनेट है वो तुम लोग का एनटेक का स्पोर्ट ही देखने को मिलेगा। और इस कैबिनेट की अगर लुक की बात करूँ तो इसका जो लुक है वो ना नेक्स्ट लेवल देखने को मिलता है। इसमें तुम लोग को आर जी बी फैंस देखने को मिलेंगे, फ्रंट पे तीन आर जी बी फैन और तुम लोग को बैक में भी देखने को मिलेगा और बगल में तुम लोग को पूरा ग्लास का देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पे तुम लोग ग्राफिक कार्ड लग जाएगा ना, और यहाँ पे तुम लोग की पावर सप्लाई। और बात करें इस सपोर्टेड की तो ये तुम लोग को एनटेक स्पोर्ट का इलाइट देखने को मिल जाता है। और जो सपोर्टेड करता है ए टी एक्स है, एम ए टी एक्स और I T x, यहाँ पे ये सपोर्ट करता है। प्री इंस्टॉल तुम लोग को तीन यहाँ पे फ़ैन देखने को मिलेंगे वन ट्वेंटी एम एम के, तो तुम लोग को कोई देखने को नहीं मिलेगी। और तुम लोग को पीछे देखने को मिलेगा वन ट्वेंटी एम एम का देखने को मिल जाएगा, तो तुम लोग को इसमें अच्छे खासे फैंस देखने को मिलेगी, तो कूलिंग की तो नेक्स्ट लेवल बात होगी। बात करते हैं इसके पोर्ट्स की, तो पोर्ट्स तुम लोग को देखने को मिलने वाले यू एस बी के थ्री पोर्ट, फिर टू का देखने को मिलेगा, माइक का, हेडफोन का, रीसेट बटन, पावर बटन, ये तुम लोग को सब देखने को मिल जाएंगे। और तुम लोग ऊपर साइड भी इसकी सब देखने को मिलेगी। और यहाँ पे तुम देख पा रहे हो ना, ये पूरा ओवरऑल तुम लोग को सब देखने को मिलने वाला है। तुम कितने मतलब एम एम तक का ग्राफिक कार्ड इसमें लगा सकते हो, तो तुम अच्छा खासा अगर और भी अपग्रेड करना चाहते हो इन फ्यूचर तो अपने ग्राफिक कार्ड को कर सकते हो अपग्रेड। अच्छे खासी स्पेस देखने को मिलेगी और एयर फ्लो तो तुम्हें अच्छी खासी यहाँ पे देखने को मिलेगी फ्रंट से और बैक से भी, और तुम लोग अच्छा खासा देखने को मिलने वाला है ये ओवरऑल पूरा कैबिनेट। तो तुम लोग बताना तुम लोग को ये कैबिनेट कैसा लगता है, कमेंट करके बताना। तो I hope guys तुम लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, ये तुम लोग का pc build भी अच्छा लगा होगा, क्योंकि ये तुम लोग के बजट के अंदर ही पूरा pc build है। फोर्टीन थाउजेंड के अंदर तुम लोग को आरटीएक्स ग्राफिक कार्ड देखने को मिल रहा है, तो नेक्स्ट लेवल बात है। फिर तुम इसको अपने इन फ्यूचर अपग्रेड भी करना चाहते हो तो ईजिली कर सकते हो, कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी होगी। तो अगर तुम लोग को यार ये वीडियो अच्छी लगी हो तो ना वीडियो को लाइक जरूर कर देना और कमेंट करके बताना तुम लोग को ये pc build कैसा लगा है और कौन कौन करने वाला है। और इंस्टा भी जाकर मुझे फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, और ट्विटर पे जाकर फॉलो कर लेना, उसकी भी लिंक तुम लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यही तरह आज की वीडियो में, भाई मिलते हैं सबसे नेक्स्ट वीडियो में इनसाइड टॉपिक के साथ। जीते take care and bye bye.